अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो? एट्थ क्लास के लिए कल मैंने यूनिट सेवन शुरू किया था, क्यूब एंड cube roots, जिसका हमने बेसिक पढ़ा था। जिस जिस बच्चों ने बेसिक थोड़ा सा नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ वो यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उसमें आप जाके पढ़ सकते हो। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं class eighth unit seven cube and cube roots. तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक्सरसाइज 7.1 का, which of the following numbers are not perfect cubes. कि इसमें से कौन से नंबर हैं जो परफेक्ट क्यूब नहीं है, जैसे 216 है, 128 है और 1000 है। हमने इनमें से देखना है कि कौन सा परफेक्ट क्यूब नहीं है। तो कल मैंने आपको बताया था कि परफेक्ट क्यूब कौन सा नहीं होता है। परफेक्ट क्यूब वो नहीं होता है कि जिसमें तीन का ग्रुप ना आए, मीन्स के ग्रुप ट्रिपलेट्स जिसमें ना आए। है अब, आ, अब हम सॉल्यूशन करते हैं, फिर आपको साथ साथ में समझ आएगा। बेसिक आपने क्लियर कर लेना है क्योंकि मैंने पढ़ाया है। फर्स्ट पार्ट है हमारे पास 216। तो देखिए इसको परफेक्ट क्यूब प्रूफ करने के लिए आपने क्या करना है, इसको प्राइम फैक्टराइज इसके निकालने हैं। Prime factor, prime prime factor कैसे निकालते हैं आपको पता है, 216। और देखिए सबसे पहले हमारा टू का टेबल जा रहा है इसमें, देखो टू वन ज़ार टू, एट टू ज़ार, और यहाँ पे वन बच गया, छोटा है आगे एट टू ज़ार सिक्सटीन, ठीक है। टू फिर से टू का जा रहा है, फाइव टू ज़ार टेन एंड उसके बाद फोर टू ज़ार एट, ठीक है। फिर टू का जा रहा है, टू टू ज़ार फोर, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, और उसके बाद है <clears throat> हमारे पास, अब देखो टू का टेबल नहीं जा रहा है, ट्वेंटी सेवन है, थ्री का जा रहा है, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, फिर से हम थ्री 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 ज़ार नाइन, अब देखिए थ्री का टेबल फिर जा रहा है, थ्री वन ज़ार थ्री। अब देखिए इसके फैक्टर हम कैसे लिखते हैं, two one six equal to क्या फैक्टर है हमारे पास, देखो two into two into two, two into two into two, और साथ में हमारे पास क्या है, three into three into three into three into three, three multiply by three multiply by three. Hence अब इसमें क्या है, two and three occurs in a group of three. अब देखिए टू भी तीन बार आया है, थ्री भी तीन बार आया है, मतलब कि तीन के ग्रुप में इनके फैक्टर आए हैं। अगर ये टू दो बार होता तो ये इसका परफेक्ट क्यूब नहीं होता, अगर थ्री दो बार होता या तीन से ज़्यादा बार होता तो ये परफेक्ट क्यूब नहीं होता। तो परफेक्ट क्यूब की यही निशानी होती है कि वो तीन के ग्रुप में आते हैं। वो किसके ग्रुप में आते हैं, तीन के ग्रुप में। Therefore two and three occurs in the group of Group of 3, ये तीन के ग्रुप में आ रहे हैं, therefore it is a, therefore it is a perfect cube. Understand? पहला पार्ट आपका हो चुका है। और इसी तरह से हम सोल्यूशन करते हैं सेकंड पार्ट का। देखिए सेकंड पार्ट का सोल्यूशन हम कैसे करते हैं। सेकंड पार्ट क्या था हमारे पास? सेकंड पार्ट है हमारे पास 128, 128 कहाँ से लिख रहा हूँ मैं, ये है 128। तो इसके भी आप प्राइम फैक्टर पहले निकालिए बाय प्राइम फैक्टराइजेशन, प्राइम फैक्टराइजेशन क्या है हमारे पास, देखिए 128 इसके फैक्टर देखो लास्ट पर 8 है, इसका मतलब 2 का टेबल जा रहा है, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, फोर टू ज़ार एट, फिर से 2 का टेबल जा रहा है, टू थ्री टू ज़ार सिक्स, टू टू ज़ार फोर, फिर से 2 का जा रहा है सिक्सटीन टू ज़ार थर्टी टू, फिर से 2 का जा रहा है एट टू ज़ार सिक्सटीन। अब देखिए फिर से 2 का जा रहा है फोर टू ज़ार एट, ठीक है, फिर से हमारे पास कौन सा जा रहा है, 2 का जा रहा है टू टू ज़ार फोर, फिर लास्ट पे 2 का जा रहा है टू वन ज़ार टू। अब यहाँ पे लिखिए 128 इक्वल टू, हमने क्या फैक्टर निकाले इसके, देखिए 1 2 3 4 5 6 7, 7 बार 2 है हमारा, two into two into two into two into two, one two three four five into two into two, seven हो गए। अब हम ये हमने पढ़ा था कि परफेक्ट क्यूब वो होते हैं कि जिनमें थ्री का ट्रिपल, अ, थ्री का ग्रुप हो, मतलब कि कोई भी नंबर 3 बार हो, तो ये कितनी बार है, 7 बार, तो ये परफेक्ट क्यूब हमारे पास नहीं बना रहा है। ओके, तो ये हमारे पास नहीं बना रहा है, therefore it is not a perfect cube. तो होप गाइज आपको समझ आया होगा। तो कल हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। तो तब तक के लिए आप ये अपनी फिर नोटबुक पे लिखिए और इनको अच्छे से रिवाइज़ कीजिए, और जो कंसेप्ट आपको क्लियर नहीं है वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं दोबारा से आपको पढ़ाने की कोशिश करूँगा। Okay, thank you.